हेलो गाइस, कुछ इस तरह के सेंटेंस हम अपने डेली लाइफ में कभी ना कभी ज़रूर बोलते हैं, जैसे कि मैं चाहकर भी वहाँ नहीं जा सकता हूँ, हम चाहकर भी उसकी मदद नहीं कर सकते हैं, मैं चाहकर भी तुम्हें नहीं भूल सकता, वो चाहकर भी तुम्हें कॉल नहीं कर पाया, तुम चाहकर भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। गाइस, इस तरह के सेंटेंस में आपने एक चीज़ ज़रूर नोटिस किया होगा कि चाहकर शब्द का बार बार यूज़ हो रहा है। चलिए गाइस, इस तरह के सेंटेंस को कैसे बनाते हैं हम उसके लिए Structure देख लेते हैं। Structure sentence plus even if plus I want to. Guys, sentence किसी भी टेंस में हो सकता है और गाइस इवन if का मतलब होता है भले ही या चाहकर भी। गाइस ये आई जो है सेंटेंस के अकॉर्डिंग चेंज होता रहेगा। चलिए गाइस इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हैं। मैं चाहकर भी वहाँ नहीं जा सकता हूँ। I can't go there even if I want to. चलिए गाइस नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। हम चाहकर भी उसकी मदद नहीं कर सकते हैं। We can't help her even if we want to. चलिए गाइस नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। मैं चाहकर भी तुम्हें नहीं भूल सकता। I can't forget you even if I want to. चलिए गाइस नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। वो चाहकर भी तुम्हें कॉल नहीं कर पाया। He couldn't call you even if he wanted to. चलिए गाइस नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुम चाहकर भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। You can't harm me even if you want to. चलिए गाइस नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। मैं चाहकर भी तुम्हें सच नहीं बता सकता। I can't tell you truth even if I want to. चलिए गाइस नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुम चाहकर भी खड़े नहीं हो सकते। You can't stand up even if you want to. चलिए गाइस कुछ एग्जाम्पल अपने आप बनाकर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा।
Hello everyone, my name is Vinod Singh. Welcome to my channel Vinod study centre. अगर वीडियोस को सीखने को मिला तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हम रोज़ मिल सकें।